ओम नमः शिवाय। तंत्र के रचयिता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है। आज मैं आपको एक ऐसा प्रभावी मोहिनी मंत्र बताऊंगा जिससे कि किसी को भी पलक झपकते ही वशीभूत किया जा सकता है। बहुत ही पावरफुल, बहुत ही सटीक लगने वाला मोहिनी मंत्र जो कि कुछ ही दिनों में आपका काम बना देगा। हमारे भारतवर्ष में ऐसे ऐसे ऋषि मुनि हुए हैं जो कि सिर्फ देखने मात्र से किसी को भी पल भर में आकर्षित कर लेते हैं और ऐसी विद्या लाखों सालों से भारतवर्ष में छुपी पड़ी है। और आज के युग में भी जो सम्मोहन की कला है वो कईयों के पास ज्यों की त्यों पड़ी है, लेकिन ज्ञान के अभाव में कई लोग जो हैं वो इस सिद्धि को प्राप्त नहीं कर पाते। और जिन कुछ गिने चुने लोगों के पास ये है वो इसे बताते नहीं हैं, क्योंकि इसके साथ काफ़ी, जैसे कि मान लीजिए किसी दुष्ट व्यक्ति के हाथ में ये लग जाए तो इसका जो अर्थ है वही बदल जाएगा। ये जो विद्या है ये किसी को जीवन दान देने के लिए थी, लेकिन कोई कुमति इसे ग्रहण कर ले तो सर्वनाश भी कर सकता है। इसी कारणवश जितने भी ऋषि मुनि हुए हैं वो इस विद्या को देने से संकोच करते हैं। किंतु आज मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से उपाय किया जाए, क्या किया जाए जिससे कि आपके भीतर वो मोहिनी आकर्षण आ जाए, जिससे कि आप किसी को भी वशीभूत कर पाएं। और मैं ऐसी आशा करता हूं कि आप लोग इसका दुरुपयोग कभी नहीं करेंगे। इसका दुरुपयोग मतलब गुरु की हानि। मैं आपको बता रहा हूं तो इसका कुछ अंश मुझे भी मिलेगा यदि आप इसका दुरुपयोग करते हैं तो। तो जितने भी मेरे साधक गण हैं उन सबसे मैं यही कहना चाहूँगा कि कभी भी भूले से भी किसी का अनिष्ट करने के लिए इसका प्रयोग ना करें, क्योंकि ये घातक सिद्ध हो सकता है।
प्राचीन काल में हमारे सिद्ध ऋषि मुनियों ने कुछ ऐसे यंत्र मंत्र तंत्र बनाए थे जिससे कि मानव का कल्याण हो सके। ऐसी कोई भी बीमारी नहीं, ऐसी कोई भी जटिल समस्या नहीं जो कि इनसे ठीक ना हो सके। किंतु जब इसका दुरुपयोग होने लगा, जब इसके भीषण परिणाम देखे गए, तो क्या किया कि ये जो तंत्र की विद्या थी इसको लुप्त कर दिया गया। आम जनता से इसको छुपाया गया था। लेकिन आज भी कुछ ऐसे गिने चुने मंत्र हैं जो कि सटीक काम करते हैं, और उन्हीं में से एक मंत्र जो मैं आज आपको बता रहा हूँ, इस मंत्र में इतना सामर्थ्य है कि आपके चाहने वाले को, किसी को भी, जिसे भी आप चाहते हो, उसको आपके सामने नतमस्तक कर देगा। मैंने इसके ऐसे ऐसे प्रभाव देखे हैं जो कि अविस्मरणीय हैं, अलौकिक हैं। कभी कभी तो ऐसा लगता है कि जैसे ये चीज़ें काम कैसे करती हैं। सिर्फ मंत्रों में इतनी शक्ति होती है या फिर कोई दैवीय शक्ति है जो कि इसके पीछे काम करती है, और आज तक मैं इसे समझ नहीं पाया। मैंने जिस जिस को, जिस भी साधक को इस साधना के बारे में बताया, वो धन्य हो गया। मेरे पास काफ़ी लोग आते हैं जो कि कहते हैं गुरुजी हमें आपका शिष्य बनना है, हमें ये विद्या सीखनी है, लेकिन हर एक को ये विद्या नहीं सिखाई जाती। इसलिए ऐसे लाखों लोग हैं जिनको मैं अस्वीकार कर कर चुका हूँ। लेकिन उनमें से कुछ ऐसे हीरे होते हैं जिनको सिखाना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि इस धरोहर को संभालने वाला भी चाहिए। तो आज आप में से ही कोई ऐसा निकलेगा जो कि इसको सिद्ध कर पाएगा। उसके लिए ये यंत्र जो है और ये मंत्र है मैं आपको बता रहा हूँ। ये जो विद्या है ये मैंने श्रीनगर में प्राप्त की थी। इस विद्या का बोध जब मुझे हुआ तो कुछ ऐसी स्मृतियाँ आई, कुछ ऐसे चलचित्र आए जो कि इस धरा के नहीं थे। तब मुझे ऐसा लगा जैसे कि मैं उनको शब्दों में नहीं कह सकता। कुछ भूली सी यादें, कुछ धुंधले से चेहरे, क्योंकि ये चीज़ें अलौकिक हैं। ये जब आपके भीतर वास करती हैं तो आप इस दुनिया से छूट जाते हैं और एक खुशबू आपके साथ चलने लग जाती है। एक मैं मतलब शब्दों में नहीं बता पा रहा हूँ क्या होता है कि जैसे जैसे आपको सब कुछ मिल गया हो। वो एक स्टेट होती है जहाँ पर कि आपको कुछ भी पाना शेष ना रहता हो। ऐसी स्मृतियाँ आपके पास आती हैं कि जैसे सामने भगवान ही खड़े हों, वही आपसे बातें कर रहे हों। तो जब आप इस अवस्था में पहुंच जाते हैं, जब आपकी आंखों से अश्रुपात होने लगे, प्रभु की याद में आपको कुछ और अच्छा ना लगे, तब ये जो चीज़ें हैं ये काम करती हैं। तो आपको क्या करना है, ये जो मंत्र है ये मुझे श्रीनगर से मिला था जब मैं श्रीनगर में साधनाएं कर रहा था। तो बहुत से ऐसी जगहें हैं जिनके बारे में मैं आपको बता चुका हूँ जो कि सिद्ध हैं और आज तक दुनिया से अनभिज्ञ हैं, उनमें जाने का सामर्थ्य ही नहीं है वहाँ तक। एक जो जगह है वो है धर्मशाला में एक पवित्र नदी है जिस पर कि परियाँ आती हैं, वहाँ पर साधनाएं कर ली मतलब कि आपका जीवन सफल हो गया। और दूसरा जो है श्रीनगर में एक स्थान है, माना जाता है कि वहाँ पर जो है माँ पार्वती को भोलेनाथ ने तंत्र का ज्ञान दिया था, लेकिन तंत्र का ज्ञान जो है वो अधूरा रह गया था और ये काफ़ी लंबी कहानी है, इसके बारे में कभी फिर सुनाऊंगा। लेकिन अभी जो है आपको मंत्र ले लेना है। तो आपको क्या करना है, रोली सिंदूर जो मिल जाए लाल रंग का, उससे आपको त्रिभुज बनाना है। एक त्रिभुज सीधा रहेगा, एक रहेगा उसके बीच में, इसका डायग्राम मैं आपको दे दूंगा। बीच में एक बिंदु बनाइएगा। बिंदु बनाने के बाद उस बिंदु की जगह पर आपको बैठ जाना है। उससे पहले आपको जितने भी कोण बन रहे हैं, जितने भी ट्रायंगल की जो कॉर्नर्स बन रहे हैं, वहाँ पर आपको दीपक लगा लेना है। दीपक आपको तिल के तेल का लगाना है। तिल का तेल ना हो तो घी का भी लगा सकते हैं। और इसके बाद जो है आपको त्रीम मंत्र का जाप करना है। जब तक दिए बुझे ना या तब तक यथा संभव जितना आप कर सकें। वैसे तो जब तक दीपक ना बुझे तब तक त्रीम मंत्र का जाप करना होता है। जितना अधिक आप करेंगे उतनी ही ज़्यादा आपके भीतर जो है आकर्षण की शक्ति आएगी। कई लोग तो ऐसी अवस्था में भी पहुंच जाते हैं जहां पर कि उनको कुछ करने की आवश्यकता नहीं होती, सिर्फ देखने से ही वशीभूत कर देते हैं। ऐसी अवस्था सिर्फ साधना से मिल सकती है और कोई भी इसका अल्टरनेट नहीं है। अभी भी बहुत सी ऐसी जगहें हैं जहाँ पर कि साइंस जो है पहुँच नहीं पाया है।
आप देखिए जो महाभारत काल था उसमें किस तरह से न्यूक्लियर वेपन जो है वो चलाए गए थे, लेकिन आज तक हमारा साइंस जो है वो ये नहीं समझ पाया कि वो कि संभव ही कैसे हो सकता है। लेकिन जब रिसर्च किया गया तो उसके साक्ष्य जो हैं वो कुरुक्षेत्र में मिले हैं। तो सोचिए कितने एडवांस थे हमारे पूर्वज जो हैं, बिना सैटेलाइट इमेजिंग के वो कैसे सोमनाथ के मंदिर को अलाइन कर सकते हैं। सारे मंदिर जो हैं वो अलाइन हो रखे हैं। तो जो दिमाग है वो सोचने पर मजबूर हो जाता है, लेकिन ज्ञान के अभाव के कारण अब हम वो सब खो चुके हैं। लेकिन जो थोड़ा बहुत हमारे पास बचा है हम उसे अर्जित कर सकते हैं और उस विद्या को ग्रहण करने के लिए अग्रसर हो सकते हैं। तो जो भी साधक चाहता हो कि उसके पास एक दिव्य शक्ति हो जो कि किसी को भी वशीभूत कर सके, तो ये जो साधना मैंने बताई है ये आपका मार्गदर्शन कर सकती है। इसे कीजिए और अपने भीतर एक ऐसी स्फूर्ति, एक ऐसी ऊर्जा को प्राप्त कीजिएगा जो कि अलौकिक है, इस धरा की नहीं है, ये आपको कहीं और ही ले जाएगी। यदि अधिक जानकारी चाहिए तो कॉल कीजिएगा triple nine two eight four सोलह पच्चीस पर, या आप मुझे मेल भी कर सकते हैं info at the rate Mohini Vidya dot com. धन्यवाद।